Hello everyone, welcome to electrical department. तो आज के सेशन में हम Polytechnic 6th Semester का subject utilization of electrical energy का चैप्टर टू आपको पढ़ा रहे थे। तो चैप्टर टू में जो आपका चैप्टर टू है Electric Heating and Welding में, इसका हमने पहला वीडियो कंप्लीट कर दिया है। तो पहले वीडियो में हमने आपको बताया था कि Electric Heating क्या होता है और Advantage of Electric heating बहुत ही अच्छे से आपको समझा दिया था। तो अगर अभी तक आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। तो आज के सेशन में हम देखेंगे Electric Heating के मेथड, यानी कि जो Resistance heating होता है, और Resistance heating में भी दो होते हैं, direct resistance heating method और indirect resistance heating method. तो दोनों टॉपिक को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो एक बार हम लोग फिर से समझ लेते हैं कि Resistance heating क्या होता है। इसके बाद इसके जो टॉप टाइप हैं, Direct resistance heating और indirect resistance heating, दोनों को ही देखेंगे। देखिए, हमने बताया था Resistance heating क्या होता है। तो Resistance heating अगर आप समझना चाहें तो ऐसे समझ सकते हैं कि Resistance heating में हम क्या करते हैं, एक रेजिस्टेंस का यूज़ करते हैं हीट को ऑब्टेन करने के लिए या फिर हीट को जनरेट करने के लिए हम एक रेजिस्टेंस का यूज़ करते हैं। और जो Resistance heating होता है ये किस सिद्धांत पर काम करता है, किस प्रिंसिपल पर काम करता है, तो ये क्या होता है, जूल के सिद्धांत पर कार्य करता है। यानी कि कोई भी रेजिस्टेंस, मान लीजिए अगर ये इस प्रकार से कोई रेजिस्टेंस है, ठीक है, इसका रेजिस्टेंस आर है अगर, ठीक है, इसका रेजिस्टेंस जो है आर है, और इसमें अगर I current प्रवाहित हो रहा है तो इसमें जो हीट जनरेट होगा वो कितना होगा, आई स्क्वायर आर जूल उष्मा इसमें उत्पन्न होगा। तो Resistance heating में दोनों ही मेथड जो हैं, चाहे वो Direct resistance heating हो या फिर इनडायरेक्ट हो, दोनों में ही इसी कॉन्सेप्ट का यूज़ होता है। तो यहाँ पर अगर Resistance heating के बारे में आता है तो एग्जाम में आप कैसे लिखेंगे, देखिए कि देखिए हम जानते हैं जो विद्युत ऊर्जा होता है आपका, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होता है, उसका यूज़ हम किसी भी उपकरण में डायरेक्ट उसको यूज़ तो नहीं कर सकते हैं। अगर हमको लाइट के फॉर्म में यूज़ करना है तो उस प्रकार से उसको हम कन्वर्ट करेंगे। तो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा या ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करके उसे हम यूटिलाइज करते हैं, यूज़ करते हैं। यहाँ पर बात है हीटिंग का। तो हीटिंग के लिए हम कई प्रकार के मेथड होते हैं हीटिंग जनरेट करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी से। तो वहाँ पर इस यहीं पर यहाँ पर ये चीज़ें हम देखेंगे। तो देखिए, प्रतिरोध तापन जो होता है उसको विद्युत ऊर्जा में बदल विद्युत ऊर्जा को ताप में बदलने की एक मेथड होता है जो आपका Resistance heating method है, इसी को बोलते हैं Resistance heating method. ठीक है, तो हमने आपको ये बता दिया है कि जब भी हम किसी प्रतिरोध आर से होकर आई द्वारा अगर प्रवाहित करते हैं तो उसमें जो ऊष्मा उत्पन्न होगी वो कितना होगा, आई स्क्वायर आर जूल ऊष्मा उत्पन्न होगा। और भी हमने आपको बताया कि प्रतिरोध तापन की जो मेथड होते हैं वो दो मेथड होते हैं। आप देखेंगे कि जो प्रतिरोध तापन के जो दो मेथड होते हैं, यानी Resistance heating के दो मेथड कौन कौन से हैं। पहला होता है इसमें आपका Direct resistance heating और दूसरा होता है indirect resistance heating. तो देखिए नाम से पता चल रहा है Direct resistance heating.
यानी कि इसमें हम जिस भी पदार्थ को गर्म करना चाहते हैं, जिस भी मटेरियल को हीट करना चाहते हैं, उसको हम तापन यानी कि उसको यानी कि direct हम उसको क्या करते हैं, हीट के संपर्क यानी कि ताप के संपर्क में उसको direct ले जाते हैं। तो बिल्कुल ईजी है ये। देखिए इसके नाम से पता चल रहा है कि इस विधि में हम जिस भी पदार्थ को गर्म करना होता है उसको क्या करते हैं, direct ताप के संपर्क में ले जाते हैं। ठीक है, इतना आपको समझ आ गया। तो जो भी देखिए यहाँ पर एक टर्म आता है चार्ज, तो जिस भी पदार्थ को हम गर्म करते हैं या फिर हीट करते हैं या जिस भी पदार्थ को हमको पिघलाना होता है उसको हम बोलते हैं चार्ज। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जब इसमें चार्ज जो चार्ज लैंग्वेज आएगा तो समझ जाना कि जिस भी मटेरियल को हम गर्म करेंगे उसी को बोलेंगे चार्ज। जो आपका चार्ज होता है उसका रेजिस्टेंस जो होना चाहिए काफ़ी हाई होना चाहिए, या अदर लैंग्वेज उसको हम बोल सकते हैं कि जो भी पदार्थ हम गर्म करते हैं या मटेरियल जो गर्म करते हैं उसको हम रेजिस्टेंस के रूप में लेते हैं और इसी की थ्रू जो रेजिस्टेंस होता है उसी के थ्रू हम करंट को फ्लो कराते हैं, और जिससे क्या होता है मटेरियल जो आपका होता है या फिर जो चार्ज होता है वह गर्म हो जाता है और आपका जो मटेरियल होता है वह पाउडर पीस अथवा लिक्विड के फॉर्म में हो सकता है। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये डायग्राम जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए ये डायग्राम जो है आपका Direct resistance heating का ये डायग्राम है। ठीक है, तो इसमें क्या है आपको, इसमें आपको समझाएंगे कि आपका जो Direct resistance heating होता है वो कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पर आप लोग बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। देखिए इस डायग्राम में आपको क्या दिख रहा है, इस डायग्राम में आपको दिख रहा होगा एक फर्नेस दिख रहा होगा इस प्रकार से, यहाँ पर देख सकते हैं ये इस प्रकार का ये फर्नेस है और इसमें क्या है हाई रेजिस्टेंस मटेरियल रखा गया है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं जो यहाँ पर छोटे छोटे दिख रहे हैं ये हाई रेजिस्टेंस मटेरियल है, इन्हीं को हमको क्या करना है, हीट करना है और या फिर गर्म करना है, और इसी को हम क्या बोलेंगे, चार्ज बोलते हैं। ठीक है, देखिए अगर इसमें हम थ्री फेज एसी सप्लाई देते हैं तो थ्री इलेक्ट्रोड का यूज़ करते हैं। अभी यहाँ पर इसमें दो ही इलेक्ट्रोड का यूज़ किया गया है क्योंकि इसमें हम थ्री फेज सप्लाई नहीं दे रहे हैं। ठीक है, देखिए जो आपका इलेक्ट्रोड है यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड आप देख पा रहे होंगे, एक ये इलेक्ट्रोड है, एक ये इलेक्ट्रोड है। इन दोनों इलेक्ट्रोड को यहाँ पर देख सकते हैं चार्ज में हम क्या किए हैं, डुबो दिए हैं। चार्ज में बोल सकते हैं इमर्स्ड किए हैं, फिर हम चार्ज में इसको डुबो दिए हैं। तो इसलिए देखिए ये जो आपका ये, ये आपका चार्ज है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये सब चा, सारे चार्ज हैं और ये इलेक्ट्रोड है। तो इलेक्ट्रोड को हम direct चार्ज के संपर्क में लाए हैं, तो इसी इसीलिए इसको हम बोलते हैं Direct resistance heating, क्योंकि जो आपका मटेरियल जो आप यानी यम से मटेरियल जो आप मटेरियल को हीट करना चाहते हैं उसको हम direct क्या किए हैं, इलेक्ट्रोड के संपर्क में लाए हैं, इसीलिए इसको हम बोलते हैं Direct resistance heating, यानी कि जिसको गर्म करना है उसको हम direct इलेक्ट्रिसिटी के संपर्क में लाए हैं, यानी कि ताप के संपर्क में लाए हैं, इसलिए इसको बोलते हैं Direct resistance heating.
इसके बाद जब हम इलेक्ट्रोड से सप्लाई को कनेक्ट करते हैं तो चार्ज के अलोंग, ये जहाँ पर जो आपको चार्ज दिख रहा है, इस चार्ज चार्ज के अलोंग जो होता है करंट फ्लो होने लगता है, करंट फ्लो होने लगता है और आई स्क्वायर आर लॉस होता है इसमें, आई स्क्वायर आर लॉस होता है और इसी लॉस की वजह से इसमें जो आपका मटेरियल होता है, यानी कि जो आपका ये चार्ज होता है वो हीट हो जाता है। तो इस प्रकार से आपका जो direct resistance heating method होता है वो वर्क करता है। आपको एक बार बिल्कुल अच्छे समझा देते हैं, रिपीट कर देते हैं एक बार। इसमें क्या होता है, इसमें एक चैम्बर होता है, ये चैम्बर आप देख पा रहे होंगे, इसमें एक चैम्बर होता है, इस चैम्बर में चार्ज रखे गए होते हैं, ठीक है, ये चार्ज रखे गए होते हैं। इसके बाद इसमें दो इलेक्ट्रोड होता है, दो इलेक्ट्रोड होता है, ये दो इलेक्ट्रोड होते हैं, ये चार्ज से डायरेक्ट कनेक्ट होते हैं, मतलब कि डायरेक्ट इसके कॉन्टैक्ट में होते हैं, इसीलिए इसको हम बोलते हैं direct resistance heating method. इसके बाद देखिए जब हम जो इलेक्ट्रोड को जो सप्लाई से कनेक्ट करते हैं तो ये क्या होता है, चार्ज के अलोंग जो होता है करंट को फ्लो होता है और इसमें इस प्रकार से इसमें आई स्क्वायर आर लॉस हो जाता है, आई स्क्वायर आर लॉस इसमें होता है और इस वजह से इसमें जो रखा मटेरियल होता है यानी कि जो चार्ज होता है वो हीट हो जाता है। इसके बाद देखिए अब देखते हैं इसमें कि जो आपका direct resistance heating होता है उसके कौन कौन से एडवांटेज होते हैं। तो जो आपका direct resistance heating होता है इसमें जो हम हीट जनरेट करते हैं, जो हीट को ऑब्टेन करते हैं, जो हीट हमको प्राप्त होता है वो यूनिफॉर्म होता है और बहुत ही उच्च होता है। यूनिफॉर्म का मतलब कि ये जो हम जो हीटिंग को जनरेट करते हैं वो एक समान होता है, मतलब कि वेरिएबल नहीं होता है। इसके बाद इसमें जो जिस भी जिस भी मटेरियल को हम हीट करना चाहते हैं उसमें काफ़ी शॉर्ट समय लगता है, मतलब काफ़ी कम टाइम लगता है। क्यों कम टाइम लगता है? क्योंकि इसमें जो भी मटेरियल को हम हीट करना चाहते हैं वो डायरेक्ट ताप के संपर्क में होता है। अब ये डायरेक्ट ताप के संपर्क में होता है इसलिए इसमें क्या होता है, इसकी एफिशिएंसी हाई होती है और इसका मेंटेनेंस जो होता है वो लो होता है। अब देखेंगे इसका डिसएडवांटेज कि direct resistance heating के डिसएडवांटेज क्या है। इसी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं पाँच नंबर के। Direct resistance heating क्या होता है इसको आपको एक्सप्लेन करना होगा। इसके बाद इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में लिखना होगा। इसके डिसएडवांटेज क्या है, देखिए इसका डिसएडवांटेज है कि इसमें हम क्या होता है कि जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग मटेरियल होते हैं उन्हीं को हीट कर सकते हैं। कहने का मतलब है जो जो मटेरियल को, को हम हीट करना चाहते हैं उसमें इलेक्ट्रिकल की प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए। और इसमें इसका डिसएडवांटेज एक ये है कि इसमें अगर हम चाहें कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड ताप को, मतलब कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर किसी मटेरियल को गर्म करें या 50 डिग्री सेंटीग्रेड को ताप पर गर्म करें तो ऐसा इसमें पॉसिबल नहीं है। इसमें करंट वेरिएबल नहीं होता है, इसलिए हम इसमें जो जो भी जो भी ताप जनरेट होता है उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। देखिए ताप को हम कंट्रोल कैसे करते हैं वो आप अभी आगे पढ़ेंगे। ताप को कंट्रोल करने के लिए करंट का वेरिएबल होना आवश्यक है और जो कि इसमें नहीं है, तो करंट वेरिएबल ना होने के कारण इसमें हम ताप को, इसके जो टेम्परेचर होता है इसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं।
इसके बाद देखिए अब आता है इसका एप्लीकेशन, ठीक है, कि इसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है। तो इसका यूज़ सबसे पहले इसमें देखिए, इसका यूज होता है salt bath furnace. Salt bath furnace भी जो आपका अपनी Direct resistance heating में डायग्राम के माध्यम से आपको समझाएं, बिल्कुल ऐसे ही होता है। इसके बाद होता है इलेक्ट्रोड बॉयलर, जो कि पानी गर्म करने के लिए हम इलेक्ट्रोड बॉयलर का यूज़ करते हैं और काफ़ी सारे इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में यूज़ होता है इसका। और इसके बाद नेक्स्ट एप्लीकेशन इसका वाटर हीटर, तो वाटर हीटर में भी इसका यूज़ होता है। तो आपको Direct resistance heating के बारे में पता चल गया होगा, जिसमें हम जिस भी पदार्थ को गर्म करना चाहें, अगर वो डायरेक्ट हीट के संपर्क में, ताप के संपर्क में आता है तो उसको Direct resistance heating method बोलते हैं। अब देखते हैं हम indirect resistance heating method. तो देखिए indirect resistance heating method नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें जो होता है, जिस भी पदार्थ को हमको गर्म करना होता है या हीट करना होता है, वो डायरेक्ट क्या होता है, ताप के संपर्क में नहीं आता है। मतलब अगर आपका, अगर आपका ये देखिए यहाँ पर समझिए, अगर आपका ये मटेरियल है, मान लीजिए ये कोई मटेरियल है और आपको यहाँ पर क्या करना है, इसको हीट करना है, तो ये डायरेक्ट ताप के संपर्क में नहीं आएगा। जैसे यहाँ पर जैसे हमने डायरेक्ट वाले में क्या किया था, इलेक्ट्रोड ला के यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड ला के डायरेक्ट इसके संपर्क में डाल दिया था। तो इसमें क्या होता है, इसमें ऐसा नहीं होता है। इसमें देखिए आप एग्जाम्पल से समझिए, अभी आपको एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए इसमें जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई एक यहाँ पर टैंक है, ठीक है, मान लीजिए एक ये पानी का टैंक है, इसमें पानी भरा हुआ है, ठीक है, इसमें पानी भरा है और आपको इसको हीट करना है, मतलब कि मान लीजिए इसको आपको 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर हीट करना है, आपको इसको डायरेक्ट ताप के संपर्क में नहीं लाना है, मतलब कि बिना डायरेक्ट, बिना हीट के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में लाए इसको बिना आपको हीट करना है। तो आप इसको कैसे हीट करेंगे, इसको ऐसे हीट करेंगे, इसके अगल बगल हम क्या करेंगे, कुछ हीटिंग एलिमेंट को लगा देंगे, जिससे कि क्या होगा, जब ये आ-, इसके आसपास का जो एरिया है वो जब हीट होगा तो इसके, इसमें से हीट क्या होगा, ट्रांसफ़र होके जाएगा यहाँ पर जो आपका वाटर टैंक में वाटर होगा वो होगा, तो वो हीट हो जाएगा। तो यही आपको समझाना चाह रहे हैं कि इसमें जो होता है, जो भी पदार्थ आप गर्म करना चाहते हैं इसमें वो डायरेक्ट हीट के संपर्क में, ताप के संपर्क में नहीं आता है। इसका हम डेफिनेशन कैसे देंगे, देखिए, देखिए इस विधि में जिस पदार्थ को गर्म करना होता है वह पदार्थ डायरेक्ट ताप के संपर्क में नहीं आता है, इसलिए इसे अप्रत्यक्ष प्रतिरोध तापन विधि कहते हैं। ठीक है, अपना समझ में आ गया होगा। अब देखिए जिस भी पदार्थ को हमको गर्म करना होता है वह डायरेक्ट हीटिंग एलिमेंट के संपर्क में नहीं होता है, गर्म किया जाने वाला पदार्थ हीट ट्रांसफर मेथड से गर्म होता है। हीट के ट्रांसफर की तीन विधियां होती हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा, चालन, संवहन, विकिरण। जैसे सूर्य के प्रकाश, सूर्य का प्रकाश जो होता है काफ़ी हीट होता है, तो वो डायरेक्ट हमारे पास नहीं आता, वो किस माध्यम से आता है हमारे पास, वो विकिरण माध्यम में हमारे पास पहुंचता है। तो ये सेम इसमें भी यही होता है कि इनडायरेक्ट में क्या होता है, ताप जो भी पदार्थ को हम गर्म करना चाहते हैं उसको डायरेक्ट ताप के संपर्क में नहीं लाते हैं, इन माध्यम से हमारा जो जो भी पदार्थ हम गर्म करना चाहते हैं इन माध्यम से वो गर्म हो जाता है। या तो वो चालन विधि से होगा, या फिर संवहन से, या फिर विकिरण विधि से आपका जो मटेरियल होगा वो हीट होगा। अब देखिए यहाँ पर आप लोग डायग्राम में देख पा रहे होंगे, ये indirect resistance heating का डायग्राम है और बिल्कुल सेम यही डायग्राम आपको एग्जाम में भी बनाना है। तो चलिए इसको समझ लेते हैं कि ये कैसे वर्क करता है, ठीक है। देखिए इसमें सबसे पहले क्या है, इसमें आपको एक हीटिंग चैम्बर दिख रहा होगा, जो यहाँ से लेकर यहाँ तक का पार्ट है, ये क्या है आपका हीटिंग चैम्बर है, ठीक है। हीटिंग चैम्बर में क्या किए हमने, सप्लाई दिया है, और हीटिंग चैम्बर में क्या है, रेजिस्टेंस एलिमेंट लगा है। यहाँ पर देख सकते हैं ऐसे रेजिस्टेंस एलिमेंट लगा है, और ये जो रेजिस्टेंस एलिमेंट होते हैं ये किसी मटेरियल के बनाए जाते हैं, इसका मतलब कि रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता है, और ये मतलब कि 800-900 मतलब कि पदार्थ के हिसाब से होता है कि कितना टेम्परेचर को सहन कर सकते हैं। वो भी आपको आगे बताएंगे कि इसके लिए हम कौन सा मटेरियल का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर एक हीटिंग चैम्बर होता है और हीटिंग चैम्बर में रेजिस्टेंस एलिमेंट लगा होता है। यहाँ से यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया कि ये हीटिंग चैम्बर है, ठीक है। इसके बाद देखिए हीटिंग चैम्बर के बाहर देखिए यहाँ पर इसमें देखिए क्या रखे गए हैं, ये ये चार्ज रखे गए हैं। इन्हीं चार्ज को हमको गर्म करना है। तो आप यहाँ पर समझ पा रहे होंगे जो आपका ये चार्ज है ये इसका इसको आपको गर्म करना है। तो ये डायरेक्ट ताप के संपर्क में नहीं है, क्योंकि ये हीटिंग चैम्बर यहाँ से क्लोज यहाँ तक है, इसके बाहर रखा गया है। तो जाहिर सी बात है जब ये हीटिंग चैम्बर हीट होगा तो इसमें से ताप जो है ट्रांसफर होके जाएगा, किसमें जाएगा, ये आपका जो इसके बगल में रखा गया है इसमें जाएगा। तो इससे क्या होगा, ये ये प्रक्रिया जो होगी संवहन या चालन द्वारा होगा। इस प्रकार से आपका ये चार्ज होगा वो गर्म हो जाएगा। तो ये बिल्कुल ईजी है, आपका जो आपका indirect resistance heating है वो बिल्कुल ईजी है कि इसमें एक चैम्बर होता है, चैम्बर में आपके हीटिंग एलिमेंट होते हैं। हीटिंग एलिमेंट में आपका जो रेजिस्टेंस एलिमेंट होता है वो किसी विशेष मटेरियल का बनाया जाता है, वो भी आपको आगे बताएंगे। और इसके बाहर आप इस इसके बाहर जो है आपके चार्ज रखे होते हैं, और ये चार्ज जो होते हैं जब ये आपका जिसमें जिसमें सप्लाई जब देते हैं यहाँ पर, तो इसमें भी क्या होता है, आई स्क्वायर आर लॉस होता है। आई स्क्वायर आर लॉस की वजह से इसमें हीट जनरेट हो जाता है। और जब ये चैम्बर जब आपका हीट होता है तो इसमें अगल बगल जो इसमें इसके बगल में जो चार्ज रखे हुए हैं वो चार्ज भी क्या होते हैं, हीट हो जाते हैं। तो इस प्रकार से आपका indirect resistance heating जो है वर्क करता है। और ये पूरा डायग्राम आपको एग्जाम में बनाकर एक्सप्लेन कर देना है।
और यहाँ पर देखिए हमने उसी चीज़ को लिखा भी है ताकि आप लोग अपने नोट्स में लिख पाएँ। देखिए जब हम सप्लाई की सहायता से प्रतिरोध में धारा को प्रवाहित करते हैं तो जूल के नियम से उसमें आई स्क्वायर आर हानि होता है, जिससे क्या होता है, उष्मा उत्पन्न होता है। उष्मा की वजह से जो चैम्बर होता है वो हीट हो जाता है और हीट ट्रांसफ़र विधि से क्या होता है, बगल में रखा पदार्थ यानी कि जो आपके साइड में यहाँ पर चार्ज रखा गया था वो चार्ज भी क्या होता है, हीट हो जाता है। अब देखते हैं हम कि जो हमने यहाँ पर अभी आपको डायग्राम यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो हमने हीटिंग एलिमेंट लिया था वो हीटिंग एलिमेंट किस मटेरियल का बना होता है ये डिपेंड करता है कि आप कितना ताप को सस्टेन करने के लिए वर्क में यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए मटेरियल फॉर हीटिंग एलिमेंट, तो वहाँ पर जो रेजिस्टेंस से हीटिंग एलिमेंट लिए थे वो किस मटेरियल का बना होता है। देखिए वो नाइक्रोम का, इसमें हम नाइक्रोम प्लस क्रोमियम का यूज़ करते हैं। ये क्या होता है, 1150 डिग्री ताप को सहन कर सकता है। इसके अलावा निकिल क्रोमियम आयरन का यूज़ करते हैं जो कि साढ़े नौ सौ डिग्री ताप को सस्टेन कर सकता है। निकिल कॉपर का प्रयोग करते हैं जो कि 400 डिग्री ताप को सहन कर सकता है। कहने का मतलब जो भी मटेरियल यूज़ करते हैं उसका रेजिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता है और एक अधिक ताप को क्या करता है, सस्टेन कर सकता है। इसके बाद आता है इसका एडवांटेज की indirect resistance heating जो है इसके कौन कौन से एडवांटेज हैं। देखिए हीटिंग के लिए प्राप्त इसमें जो हम indirect resistance heating होता है इसमें भी जो हम टेम्परेचर को हम यूज़ जो टेम्परेचर ऑब्टेन करते हैं, जो टेम्परेचर मिलता है हमको वो क्या होता है, यूनिफॉर्म यानी कि एक समान होता है, वेरिएबल नहीं होता है। ठीक है, और इसमें करंट क्या होता है, वेरी हो सकता है, मतलब करंट चेंज हो सकता है, करंट को वेरी करा सकते हैं, इसलिए इसमें ऑटोमेटिक कंट्रोल या फिर हम कह सकते हैं टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं। और Direct resistance heating में क्या था, केवल हम इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज वाले मटेरियल का यूज़ कर सकते थे। इसमें क्या कर सकते हैं, इसमें सभी प्रकार के मटेरियल के लिए हम यूज़ हम इसको अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि किसी प्रकार का मटेरियल हो अगर इसको हमको हीट करना है तो indirect resistance heating का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। इसके बाद आता है इसका डिसएडवांटेज। तो डिसएडवांटेज में क्या होता है, क्योंकि इसमें देखिए Direct resistance heating क्या होता था, कोई भी पदार्थ गर्म करना हो direct ताप के संपर्क में ले जाते थे तो उसमें कम टाइम लगता था, जल्दी हीट हो जाता था। लेकिन इसमें क्या है, कोई भी पदार्थ को अगर हम हीट करना चाहते हैं तो उसमें long time of period required होता है और इसमें क्या होता है, किसी किसी केसेस में विस्फोट का खतरा होता है, नहीं काफ़ी ये डेंजरस भी होता है। अब बात आता है इसका एप्लीकेशन का, ठीक है, तो इसके एप्लीकेशंस क्या क्या हैं। देखिए जो आपका indirect resistance heating होता है इसका कई सारे इंडस्ट्री में इसका उपयोग किया जाता है। कुछ यहाँ पर इस प्रकार है, पहला है आपका अनीलिंग, दूसरा है ब्रेजिंग एंड सोल्डरिंग, यानी कि सोल्डरिंग के लिए, अनीली कलर के लिए इसका हम यूज़ करते हैं। इसके बाद हीट ट्रीटमेंट में इसका यूज़ करते हैं, जो ग्लास बनता है ग्लास के मैन्युफैक्चर में इसका यूज़ होता है। इसके बाद है आपका पॉलीमर प्रोसेसिंग, तो पॉलीमर प्रोसेसिंग में भी इसका यूज होता है। और मेन बात है यहाँ इसमें इसका सबसे मेन एडवांटेज यही है कि इसमें हम टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं। इसलिए जहाँ पर हमको सटीक यानी कि प्रिसाइज और कंट्रोल कंट्रोल टाइप का अगर हीटिंग की रिक्वायर्ड है तो वहाँ पर हम इस विधि का उपयोग करते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि indirect resistance heating क्या होता है। बस आपको ये डायग्राम थोड़ा सा देखना होगा, इसके बाद आप एग्जाम में लिख लेंगे। ठीक है, तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके अगले टॉपिक के साथ। तो अगर इस नोट्स को आप पीडीएफ चाहते हैं तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, Telegram चैनल ज्वाइन कर लें और व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहीं पर सारा अपडेट आपको मिल जाएगा। तो इसका जो प्लेलिस्ट है आप लोग प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, चैप्टर वन से हमने पढ़ाया आपको, अभी चैप्टर टू चल रहा है, तो जल्दी ही इसको समाप्त करके अगला चैप्टर भी स्टार्ट करेंगे। लेकिन अभी आप लोग चैप्टर टू पर ध्यान दीजिए और जितना बता रहे हैं डेली आपको नोट्स बना लेना है। देखो अपना नोट्स बनाएंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, आपको सब कुछ लिखा लिखाया मिल जाएगा, तो आप उसका यूज़ भी अच्छे से नहीं कर पाएंगे। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।